तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं विश्व के सबसे आपराधिक देशों की 2023 रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो आंसर होगा 77 नंबर पे। तो अभी वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने दुनिया के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग जारी की है और इसमें टॉप पर है वेनेजुएला, सेकंड नंबर पे पापुआ न्यू गिनी और तीसरे स्थान पे अफगानिस्तान है। भारत, भारत 77 नंबर पे है, जबकि अमेरिका 55 पे है तो यूके 65 पे और जापान, जापान 135 नंबर पर है। मतलब यहां पे आप ऐसे देखो जिसकी रैंक ज्यादा है वो कम आपराधिक देश है। अपराध जैसे कि भ्रष्टाचार, मादक पदार्थों की तस्करी, अपहरण और हत्या जैसे अपराध, इन सभी को कंसिडर करके ये रैंकिंग तैयार की गई है। तो भारत की रैंक 77 है और सबसे ज्यादा आपराधिक देश बताया गया वेनेजुएला को। अभी फिर बताइए, अभी हाल ही में आर्टन कैपिटल के द्वारा जारी पासपोर्ट index 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो आंसर होगा 144। तो आर्टन कैपिटल के पासपोर्ट index 2023 में बताया गया कि भारत की रैंक 138 से गिरकर के 144 हो गई है और इसमें टॉप पे यूनाइटेड अरब अमीरात को बताया गया, जबकि आखिरी स्थान पे जबकि आखिरी स्थान पे अफगानिस्तान को रखा है 199 नंबर पे। किसके अनुसार? आर्टन कैपिटल के अनुसार। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य टॉप पे है? तो आंसर होगा कर्नाटक। यह है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 और इस रिपोर्ट का ये तीसरा संस्करण है। तो इस रिपोर्ट में ये बताया गया कि न्याय तक पहुंच प्रदान करने में कौन सा राज्य बेस्ट है। ये रिपोर्ट न्याय प्रदान करने के चार स्तंभों पर आधारित है और वो चार स्तंभ कौन-कौन से हैं, चार पिलर कौन-कौन से हैं? पुलिस, न्यायतंत्र, जेल और कानूनी सहायता। तो इस रिपोर्ट में पहले स्थान पर कर्नाटक को रखा है, तमिलनाडु दूसरे स्थान पर है, तीसरे स्थान पर तेलंगाना है। इस रिपोर्ट में 18 राज्यों को शामिल किया गया या 18 राज्यों की रैंकिंग है इसमें। तो पहले पे हमने कहा कर्नाटक है और सबसे लास्ट यानी कि अठारहवें, अठारहवें स्थान पे कौन है? उत्तर प्रदेश है। तो ये जरूर ध्यान रखना। वैसे हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ हैं 50वें नंबर के। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग में किस देश ने 6 वर्षों में पहली बार शीर्ष स्थान हासिल किया? तो आंसर होगा अर्जेंटीना। तो अभी फीफा ने फुटबॉल रैंकिंग जारी की है जिसमें 6 सालों में पहली बार अर्जेंटीना सबसे ऊपर रहा है। भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत 101वें स्थान पर रहा, 5 स्थान ऊपर रहा और एक सौ एकवें स्थान पे आ गया। तो फर्स्ट नंबर पे अर्जेंटीना है, सेकंड पे फ्रांस है और तीसरे पे ब्राजील है। अर्जेंटीना की कैपिटल क्या होती है? Buenos Aires. Currency Argentina peso और प्रेसिडेंट कौन है? अल्बर्टो फर्नांडीज है। फीफा की बात कर ले तो ये फुटबॉल को रेगुलेट करने वाली बॉडी है। इसकी स्थापना होती है 1904 में, हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और अभी फिर से प्रेसिडेंट बन गए ज्ञानी इन्फेंटो। उसके अलावा याद रखना भी 76 नंबर की संतोष ट्रॉफी, ये जिसका फाइनल अभी सऊदी अरब में हुआ था, उसको कर्नाटक ने जीता मेघालय को हरा करके। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में ACI यानी कि एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा जारी सबसे व्यस्त यानी कि बिजिएस्ट हवाई अड्डों के रैंकिंग में टॉप पर कौन है? तो आंसर होगा Hartsfield Jackson Atlanta international airport पर है। ये अमेरिका का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, अमेरिका के जॉर्जिया में आपको मिलेगा। तो अभी एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल ने दुनिया के सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डों की लिस्ट जारी की है, इसमें टॉप पर है ये जैक्सन अटलांटा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वहीं दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस लिस्ट में टॉप टेन में आने वाला दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया का एकमात्र एयरपोर्ट है। इस लिस्ट में बात करोगे कौन से स्थान पर है ये, तो नौवें स्थान पर है। फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी फोर्ब्स बिलियनियर्स 2023 सूची में सबसे अमीर खेल मालिक किसे बताया गया? मुकेश अंबानी को। तो अभी हाल ही में जारी फोर्ब्स बिलियनियर्स 2023 की सूची में मुकेश अंबानी को सबसे अमीर खेल मालिक बताया गया है। वे 84.4 बिलियन डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के सबसे अमीर स्पोर्ट्स टीम के मालिक हैं। उनकी आईपीएल में टीम है मुंबई इंडियंस। वे एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति भी हैं। चलिए फिर बताइए, हाल ही में टाइम हंड्रेड की वार्षिक सूची टाइम मैगजीन के पोल में शीर्ष पे कौन रहे, टॉप पे कौन रहे? तो आंसर होगा शाहरुख खान। तो शाहरुख खान हाल ही में जारी टाइम हंड्रेड की वार्षिक सूची टाइम मैगजीन में टॉप पे रहे। शाहरुख खान ये प्रिंस हैरी, लियोनल मेसी और मेटा के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग को हरा करके टॉप पे रहे। शाहरुख के लिए ये महत्वपूर्ण उपलब्धि है जो एक बड़े पैमाने पर वैश्विक फॉलोअर्स के साथ बेहद लोकप्रिय बॉलीवुड अभिनेता बने हैं। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में आई डबल ई एफ ए की रिपोर्ट के अनुसार भारत किस वर्ष तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा? तो आंसर होगा 2026 तक। अब आई डबल ई एफ ए मतलब institute for energy economics and financial analysis, इसने एक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार भारत 2026 तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर विनिर्माण देश बन जाएगा। पहले स्थान पे कौन है? पहले स्थान पे चाइना है। चलो ये बताओ, अभी हाल ही में जारी यूएस फाइनेंस में 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारतीय मूल की महिलाओं को शामिल किया गया? तो आंसर होगा पांच। तो अभी बैरन की यूएस फाइनेंस में 100 सबसे प्रभावशाली महिलाओं की सूची में पांच भारतीय मूल की महिलाओं को शामिल किया गया है, जिन्होंने वित्तीय सेवाओं के उद्योग में प्रमुख पदों पर ऊंची पहुंच हासिल की है। कौन है वो पांच भारतीय मूल की महिलाएं? जेपी मॉर्गन से अनु अयंगर, एरियल इन्वेस्टमेंट से रूपल जे भंसाली, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन से सोनल देसाई, गोल्डमैन सैक्स से मीना फ्लाइन, बैंक ऑफ अमेरिका से सविता सुब्रमण्यन। तो ये ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, 2023 में नवीनतम बाघ जनगणना के अनुसार भारत में कितने बाघ हैं? तो आंसर होगा 3167। आपको याद है प्रोजेक्ट टाइगर ये कब शुरू हुआ था? 1973 में। और किसके प्रयास से इसको शुरू किया गया था? कैलाश सांखला के प्रयास से, इसीलिए उन्हें टाइगर मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। राजस्थान के रहने वाले हैं। और अभी प्रोजेक्ट टाइगर के 50 वर्ष पूरे होने के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के मैसूर में बाघों की संख्या बताई है। कितनी बताई? 3167। तो ये डेटा आपको याद रखना है। हर 4 साल में ये गणना होती है। पिछली बार यानी कि 2018 में बाघों की संख्या कितनी थी? 2967 और अभी 2022 में हो गई है 3167, यानी कि 200 बढ़ गए हैं। और सबसे ज्यादा टाइगर आपको बताइए मध्य प्रदेश में है, दूसरे नंबर पे कर्नाटक है। और अगर पूछे सबसे ज्यादा टाइगर की मौत कहाँ पे हुई तो भी यही आंसर होगा, सबसे ज्यादा हुई है मध्य प्रदेश में, उसके बाद कर्नाटक में। बांदीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ है? कर्नाटक में ही है। अभी इसको भी 50 साल पूरे हो गए, पढ़ा था हमने। अच्छा, यहाँ पे इसी दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस को भी शुरू किया है, जिस, जिसका उद्देश्य है 7 प्रकार के बिग कैट्स का संरक्षण करना। 7 कौन-कौन सी? बाघ, शेर, तेंदुआ, चीता, जगुआर, हिम तेंदुआ, ये सब। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी दुनिया के सबसे अच्छे सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की सूची जारी की गई, इसमें किस भारतीय शहर को भी शामिल किया गया? तो आंसर होगा मुंबई। तो अभी लंदन के मीडिया आउटलेट टाइम आउट ने दुनिया के सबसे अच्छे पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले 19 शहरों की सूची जारी की है, जिसमें भारत का एकमात्र शहर मुंबई भी शामिल है। और इन 19 शहरों की लिस्ट में टॉप पर कौन है? तो जर्मनी का बर्लिन है, दूसरे नंबर पे चेक रिपब्लिक की कैपिटल प्राग है और तीसरे नंबर पे जापान का टोक्यो है। मुंबई कौन से स्थान पर है? आखिरी पे, 19वें स्थान पर है। तो इस सर्वे में यह बताया गया कि बर्लिन में सबसे विश्वसनीय, सुरक्षित और आरामदायक सार्वजनिक परिवहन नेटवर्क है।
और चलिए फिर बताइए, हाल ही में फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 में किस देश को दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा मिला? तो आंसर होगा तिब्बत। तो अमेरिकी संस्था है फ्रीडम हाउस, इसकी फ्रीडम हाउस इंडेक्स रिपोर्ट आई है। इसमें दुनिया के सबसे कम आज़ाद देशों के बारे में बताया गया है और इसमें टॉप पर है तिब्बत, यानी कि तिब्बत को दुनिया का सबसे कम आज़ाद देश बताया गया। तो याद रखना, रिपोर्ट जारी की है फ्रीडम हाउस ने। इस रिपोर्ट का नाम है freedom in the world index 2023 और इस रिपोर्ट में साउथ सुडान और सीरिया के साथ तिब्बत को दुनिया का सबसे कम मुक्त देश के रूप में स्थान दिया गया। तिब्बत के नागरिकों पर चीनी सुरक्षा बलों का सख्त पहरा है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि तिब्बत में रहने वाले लोगों को बुनियादी मानवाधिकार भी नहीं मिल रहा है। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स रिपोर्ट में भारत कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा पांचवें स्थान पे। तो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने ये एआई इंडेक्स रिपोर्ट को जारी किया, जिसके अनुसार भारत 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित उत्पादों और सेवाओं की पेशकश करने वाले स्टार्टअप्स द्वारा प्राप्त निवेश के मामले में पांचवें स्थान पर है। भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स को कुल राशि के रूप में 3.24 अरब डॉलर का निवेश मिला है और इस तरह से भारत ने साउथ कोरिया, जर्मनी, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया को भी पीछे छोड़ दिया है। रिपोर्ट के अनुसार बात करें तो भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स को अगर 2013 से लेकर के 2022 तक हम कंसीडर करते हैं तो टोटल 7.73 अरब डॉलर की फंडिंग मिली है। तो इस हिसाब से या इस पीरियड में अगर आप बात करोगे 2023 से लेकर 2022 तक में, तो निवेश के हिसाब से भारत की रैंक छठी होती है। लेकिन हम तो प्रश्न में 2022 के डेटा को कंसिडर कर रहे हैं, यानी कि 2022 में जो निवेश हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स में, तो उस हिसाब से तो भारत पांचवें स्थान पर है। और वही डेटा आपको ध्यान रखना है। टॉप पर अमेरिका है, दूसरे नंबर पे चाइना है और तीसरे पे है यूके। भारत पांचवें स्थान पर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे चलो फिर बताओ, यूके स्थित ब्रांड फाइनेंस की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे मजबूत भारतीय टायर ब्रांड कौन सा है? तो आंसर होगा एमआरएफ। तो यूके की ब्रांड वैल्यूएशन कंसल्टेंसी फर्म है ब्रांड फाइनेंस, जिसने दुनिया में सबसे वैल्यूएबल और सबसे मजबूत टायर ब्रांड्स की एक लिस्ट जारी की है। तो इसमें टॉप पर तो है फ्रांसीसी कंपनी मिशेलिन और दूसरे स्थान पर है एमआरएफ। ये भारत की एकमात्र टायर कंपनी है जो टॉप टेन में है इस लिस्ट में। इसमें एमआरएफ को triple A minus brand rating दी गई है।
फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे धनी मुख्यमंत्री कौन है? तो आंसर होगा जगन मोहन रेड्डी। तो एडीआर यानी कि डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स एसोसिएशन की रिपोर्ट आई है, जिसके अनुसार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ये भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों में सबसे अमीर मुख्यमंत्री हैं। 28 तो आपके राज्य हो गए और दो केंद्र शासित प्रदेश इसमें लिए हैं, पुडुचेरी और दिल्ली। तो इन सभी के मुख्यमंत्रियों में जगन मोहन रेड्डी ये सबसे अमीर मुख्यमंत्री हैं। इनकी संपत्ति का मूल्य 510 करोड़ रुपए से भी अधिक लगाया गया है। सेकंड नंबर पे अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और तीसरे पे है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। जबकि पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, इनकी संपत्ति का मूल्य लगभग 15 लाख रुपए बताया गया है। अब ये बात थोड़ी सी हजम नहीं होती है। अब या तो दीदी खेला कर गई या फिर उनके साथ खेला हो गया, तो अब क्या कहें कि दी। चलिए फिर बताइए, टाइम मैगजीन की 2023 के लिए जारी 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय अभिनेता का नाम शामिल है? तो आंसर होगा शाहरुख खान। तो अभी टाइम मैगजीन ने 2023 के लिए 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की यानी कि 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल की लिस्ट जारी की है। इसमें एक्टर शाहरुख खान है, फिल्म डायरेक्टर एस एस राजामौली साहब हैं, लेखक सलमान रुश्दी हैं और टीवी होस्ट और जज पद्मा लक्ष्मी का भी नाम इस लिस्ट में शामिल है। और अगर पूछे इस लिस्ट में सबसे कम उम्र की व्यक्ति कौन है, ईगा स्विटेक है। ये मात्र 21 साल की हैं। ईगा स्विटेक आप जानते हो ना, टेनिस प्लेयर हैं। चलो आप मुझे बताओ इनका संबंध किस देश से है, कहां से है ये? और सबसे उम्र दराज व्यक्ति कौन है इस लिस्ट में? जूडी ब्लूम है, जो कि 85 साल के हैं। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कौन सा राज्य राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में टॉप पर रहा? आंध्र प्रदेश आंसर होगा। तो हमारे नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं आर के सिंह। अभी उन्होंने ही राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 को जारी किया है, जिसमें आंध्र प्रदेश 60 से ज्यादा अंक हासिल करके टॉप पर रहा है। या फिर आप यूं भी कह सकते हैं कि पांच राज्यों को फ्रंट रनर श्रेणी में रखा है। इसमें वो राज्य हैं जिनके अंक 60 से ज्यादा हैं। कौन-कौन से हैं वो? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान और तेलंगाना। इसके बाद आती है अचीवर कैटेगरी, अचीवर श्रेणी। इसमें वो राज्य हैं जिनके अंक 50 से लेकर 60 के बीच में हैं। कौन-कौन से हैं? असम, हरियाणा, महाराष्ट्र और पंजाब। और पिछले सूचकांक यानी कि इंडेक्स से सबसे अधिक सुधार करने वाले राज्य हैं तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। चलिए फिर बताइए, अभी अंतरिक्ष उड़ान सुरक्षा मानकों में भारत कौन से स्थान पर रहा? भारत पहले स्थान पर रहा। तो भारत के अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा मूल्यांकन रेटिंग को श्रेणी 1 में रखा गया है, यानी कि international aviation safety assessment ranking को कैटेगरी 1 में ही रखा गया है। अभी अमेरिका के फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने डीजीसीए यानी कि नागरिक उड्डयन निदेशालय का ऑडिट करने के बाद भारत को श्रेणी एक का दर्जा मिला है। तो फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन यह निर्धारित करता है कि कोई देश सुरक्षा मानकों का अनुपालन करता है या नहीं करता। आप चलिए फिर बताइए, वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन सा बना? तो आंसर होगा अमेरिका। तो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है अमेरिका। दोनों देशों के बीच में इस दौरान 128.55 अरब डॉलर का व्यापार हुआ है। ये बताता है कि दोनों देशों के बीच आर्थिक संबंध और भी ज़्यादा मजबूत रहे हैं। और आप देख सकते हो कि वित्त वर्ष 2022-23 में दोनों देशों के बीच में व्यापार में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? 7.65%। तो पहले नंबर पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना है। तो आप कह सकते हो भारत और चाइना के बीच में व्यापार में गिरावट आई है कितनी? 1.5% की। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी दुनिया के सबसे धनी शहरों की सूची में टॉप पर कौन है? तो आंसर होगा न्यूयॉर्क। तो अभी investment migration firm Henley and Partners ने दुनिया के सबसे अमीर शहरों की सूची जारी की है वर्ल्ड्स वेल्दिएस्ट सिटीज रिपोर्ट 2023 नाम से, जिसमें 58 अरबपतियों के साथ अमेरिका का न्यूयॉर्क ये सबसे अमीर शहर बताया गया। दूसरे नंबर पे जापान का टोक्यो है, तो तीसरे पे फिर से अमेरिका का the San Francisco Bay Area. इसमें वैसे टॉप 10 में आप देखोगे तो अमेरिका के तो 4 शहर हैं और चाइना के 2 शहर हैं, तो ये ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भारत के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण निर्यात गंतव्य देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो अभी भारत सरकार के वाणिज्य मंत्रालय ने वार्षिक व्यापार पर डेटा जारी किया, जिसके अनुसार यूनाइटेड अरब अमीरात ये भारत का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण निर्यात गंतव्य बन गया है। मतलब जिसे भारत सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है उस मामले में ये दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड अरब अमीरात, पहले स्थान पर अमेरिका है। मतलब सबसे ज्यादा हम एक्सपोर्ट करते हैं, सबसे ज्यादा निर्यात करते हैं अमेरिका को, फिर यूनाइटेड अरब अमीरात, फिर नीदरलैंड आ गया, चाइना चौथे स्थान पर चला गया। और अगर आपसे पूछे कि वित्त वर्ष 2022-23 में भारत के माल और सेवाओं के कुल निर्यात में कितनी बढ़ोतरी हुई है, 6%। आपको याद होगा अभी हमने पढ़ा भी था व्यापार के मामले में, यानी कि जिस देश के साथ हम आयात निर्यात करते हों, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हों, तो उस मामले में टॉप पर है, यानी कि हमारा सबसे ज़्यादा व्यापारिक देश कौन सा है जिसके साथ हम सबसे ज़्यादा व्यापार करते हैं, तो अमेरिका है। चाइना दूसरे स्थान पर है, तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में कौन सा जिला भारत का शीर्ष निर्यातक जिला बन गया? तो आंसर होगा जामनगर, निर्यातक यानी कि एक्सपोर्टर, जो एक्सपोर्ट करता है। तो अभी भारत में निर्यात हब पहल के तहत अप्रैल 2021 से जिलेवार निर्यात डेटा जारी किया गया और भारत से निर्यात होने वाले प्रमुख उत्पाद कौन-कौन से हैं उसकी बात करें तो जैसे पेट्रोलियम उत्पाद हो गया, चमड़ा हो गया, प्लास्टिक हो गया, इंजीनियरिंग सामान हो गया, अभ्रक यानी कि माइका हो गया, कोयला, रत्न, आभूषण, हैंडलूम वगैरह। तो जामनगर से सबसे ज़्यादा क्या एक्सपोर्ट करता है ये? तो पेट्रोलियम उत्पाद। जामनगर ने सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट किया और किया तो पेट्रोलियम उत्पाद। और दुनिया भर के कई लग्जरी ब्रांड भारत से ही अपना चमड़ा आयात करते हैं यानी कि इंपोर्ट करते हैं। अच्छा, भारत के टॉप थ्री एक्सपोर्टिंग डिस्ट्रिक्ट्स कौन से हैं? तो पहले नंबर पे जामनगर हो गया, दूसरे पे सूरत है और तीसरे पे है मुंबई। अभी याद हो तो हमने पढ़ा भी था कि वित्त वर्ष 2022-23 में अमेरिका के बाद भारत के लिए दूसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य देश कौन सा बन गया, यानी कि जिसमें जिस देश को भारत ने सबसे ज्यादा निर्यात किया है उसमें पहले स्थान पे तो अमेरिका है और दूसरे नंबर पे आ गया है यूनाइटेड अरब अमीरात। तो ये भी ध्यान रखना आप। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न index 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा तीसरे स्थान पे। तो अभी हुरुन का ग्लोबल यूनिकॉर्न index 2023 जारी किया गया, जिसके अनुसार अमेरिका और चाइना के बाद यूनिकॉर्न की संख्या के मामले में भारत तीसरे स्थान पर रहा। अब यूनिकॉर्न क्या हो गया? यूनिकॉर्न मतलब ऐसे स्टार्टअप्स जिनकी वैल्यूएशन वन बिलियन डॉलर से ज्यादा है। तो भारत में टोटल 138 यूनिकॉर्न्स हैं और उनमें से भी 70 भारतीय सह संस्थापकों के द्वारा स्थापित किए गए, लेकिन उनका मुख्यालय भारत के बाहर है, जबकि 68 यूनिकॉर्न्स का मुख्यालय भारत में है। तो अगर देशों की लिस्ट देखते हैं, यानी कि किस देश में सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न है, तो टॉप पे अमेरिका है, 666 यहाँ पे यूनिकॉर्न है, दूसरे पे चाइना है और तीसरे स्थान पे है भारत। वहीं अगर शहरों की रैंकिंग भी जारी की गई है, शहरों किस शहर में सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न है, तो पहले पे सैन फ्रांसिस्को अमेरिकी शहर है, दूसरे पे न्यूयॉर्क, ये भी अमेरिका का है, और तीसरे पे है चाइना का बीजिंग। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का सोवा यूनिकॉर्न कौन सा बना था, नियो बैंक ओपन। चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी विश्व बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत के रैंक क्या है? तो आंसर होगा 38। तो भारत ने वर्ल्ड बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस index 2023 में अपनी रैंकिंग में 6 स्थानों का सुधार किया है। मतलब 2018 में जो रैंकिंग आई थी उसमें भारत की रैंक 44 थी और अब 38 है। कितने देशों में पूछोगे तो 139 देशों की लिस्ट में। जबकि अंतर्राष्ट्रीय शिपमेंट के लिए भारत की रैंकिंग में उल्लेखनीय सुधार हुआ है, 44 से 22 हो गई है रैंकिंग। देखो पहले वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं। स्थापना होती है 1944 में, हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन डीसी में है और इसके नए अध्यक्ष बने हैं अजय बंगा, मास्टर कार्ड के जो पूर्व सीईओ हैं, इनसे पहले थे डेविड मालपास।
फिर बताइए, अभी UNFPA, इसका मतलब होता है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, इसकी रिपोर्ट आई जिसके अनुसार भारत में चीन की तुलना में कितने अधिक लोग हैं, इस रिपोर्ट के अनुसार बात कर रहे हैं। वैसे आपको पता चल ही गया है या पहले से आपको पता है कि पॉपुलेशन के मामले में इंडिया अब नंबर वन हो गया, लेकिन यहाँ प्रश्न ये नहीं है कि कौन नंबर वन हो गया, वो तो आप बता दोगे। इस रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे पूछ रहे हैं कि भारत में चीन की तुलना में कितने अधिक लोग हैं, तो आंसर होगा 2.9 मिलियन। तो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यानी कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, इसकी रिपोर्ट आई है और उसके अनुसार भारत 1.39 अरब लोगों की कुल आबादी के साथ दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश बन गया है। दूसरे नंबर पे चाइना आ गया। और इस रिपोर्ट का नाम क्या है? Eight billion lives infinity possibilities the case for rights and choice. इसमें कहा गया है कि भारत की पॉपुलेशन 142.86 करोड़ है, जबकि चाइना की 142.57 करोड़ है। चलिए फिर बताइए, अभी जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो अभी जल शक्ति मंत्रालय ने, जल शक्ति मंत्री कौन है हमारे? गजेंद्र सिंह शेखावत। तो अभी जल शक्ति मंत्रालय ने इतिहास में पहली बार देश भर में जल स्रोतों की गणना की है और इसमें प्राकृतिक और मानव निर्मित जल स्रोतों को शामिल किया गया है, जैसे कि तालाब हो गया, टैंक हो गए, झील वगैरह वगैरह। तो देश में कितने जल निकाय हैं, जलाशय हैं या वाटर बॉडीज हैं, तो इसमें इस डेटा में संख्या दी गई है, ये संख्या ध्यान रखना है twenty four lakh twenty four thousand five hundred forty. और इसमें यह बताया गया कि इनमें से ग्रामीण क्षेत्रों में जो जलाशय हैं, जल निकाय हैं, वो 97.1% है, मतलब सबसे ज्यादा ग्रामीण क्षेत्रों में है, और शहरी क्षेत्रों में 2.9% है। वहीं अगर राज्य वाइज बात करें कि सबसे ज्यादा जल निकाय किस राज्य में है, में है तो पश्चिम बंगाल में है 7.47 लाख। उसके बाद उत्तर प्रदेश का नंबर आता है। और सबसे कम जल निकाय कहां पर है तो सिक्किम में है। ये डेटा भी याद रखना, सबसे ज्यादा कहां, सबसे कम कहां। और देखो जितने भी जल स्रोत हैं उनमें सबसे ज्यादा तालाब हैं। मैंने कहा ना जल स्रोत कौन कौन से कंसिडर किए, तालाब, टैंक, झील वगैरह जितने भी हो गए। तो इसमें जब इन्होंने काउंटिंग की तो सबसे ज्यादा क्या देखा, सबसे ज्यादा जो वाटर बॉडीज हैं या जल स्रोत हैं वो तालाब की फॉर्म में है। और अगर आप पूछोगे कि तालाब ये भी किस राज्य में सबसे ज्यादा है तो भी आंसर होगा पश्चिम बंगाल। आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा टैंक हैं और तमिलनाडु में सबसे ज्यादा झीलें बताई गई हैं। ये जो डेटा इन्होंने जारी किया है ना, उसको बता रहा हूं मैं, अपनी मर्जी से नहीं बता रहा हूं, तो ध्यान रखना ये सारे लिखे हुए पॉइंट से पूछे जा सकते हैं। और जल संरक्षण में पहले स्थान पे महाराष्ट्र है, ये पॉइंट भी ध्यान रखना। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले मूल पशुपालन सांख्यिकी 2022 रिपोर्ट आई थी। इसमें दूध उत्पादन में राजस्थान टॉप पे था, ऊन उत्पादन में भी राजस्थान टॉप पे है, अंडे उत्पादन में आंध्र प्रदेश है, तो मांस उत्पादन में महाराष्ट्र टॉप पे था।
और अभी आपको याद आएगा जल जीवन मिशन, ये कब लॉन्च हुआ था? 2019 में, जिसका उद्देश्य है 2024 तक हर घर नल कनेक्शन करना। अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला प्रमाणित हर घर जल वाला राज्य कौन सा है? गोवा है। और भारत का पहला प्रमाणित हर घर जल वाला जिला मध्य प्रदेश का बुरहानपुर। चलो ये बताओ, पानी की कमी से निपटने के लिए अभी जल बजट पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? तो आंसर होगा केरल। और अभी विश्व जल सम्मेलन का पहली बार आयोजन किया कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क किस नदी के किनारे स्थित है? हडसन नदी के किनारे। बताओ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी कहां पर जल जन अभियान शुरू किया था? राजस्थान के सिरोही में। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी टाइगर के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, टाइगर गणना के बारे में, जो 200 बढ़ गए हैं, 2018 में 2967 थे, जो 200 बढ़कर के अब कितने हो गए 2022 में? 3167 हो गए हैं। टाइगर तो छोड़ो, इंसान भी बढ़ गए हैं, मतलब जनसंख्या के मामले में भारत अब नंबर वन आ गया। कितनी जनसंख्या बताई गई डेटा वाइज बात करें तो 142.86 करोड़, और चाइना की बताई गई 142.57 करोड़, मतलब चाइना से हम 29 लाख आगे निकल गए हैं। डेटा के अनुसार बात कर रहा हूं मैं सारी आपसे, ध्यान रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते आगे।
चलिए फिर बताइए, सिप्री की वैश्विक सैन्य खर्च रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में दुनिया का सर्वाधिक सैन्य खर्च करने वाला देश कौन सा है? तो आंसर होगा अमेरिका। तो सिप्री मतलब स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च ने सैन्य खर्च पर रिपोर्ट जारी की है कि 2022 में सबसे ज्यादा सैन्य खर्च किसने किया है? तो आंसर होगा अमेरिका ने। अमेरिका ने सबसे ज्यादा अपनी सेना पे खर्च किया है। पूरे वर्ल्ड का 39% सैन्य खर्च किया है इसने। दूसरे नंबर पे चाइना है, तीसरे नंबर पे रशिया है, तो चौथे नंबर पे भारत है। भारत ने कितना किया? 81.4 बिलियन डॉलर, जो कि 2021 की तुलना में 6% ज्यादा है। और अगर कॉन्टिनेंट के हिसाब से बात करें कि 2022 में किस महाद्वीप में सबसे ज्यादा सैन्य खर्च हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है यूरोप में ही हुआ होगा, क्योंकि पिछले साल युद्ध जो हुआ था रशिया और यूक्रेन के बीच में।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत कौन से स्थान पे है? तो आंसर होगा 131वें। तो अमेरिकी शोध संस्थान द हेरिटेज फाउंडेशन के द्वारा जारी उनतीसवीं आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स में भारत 131वें स्थान पर है। तो ये जो इंडेक्स है ये विश्व के विभिन्न देशों में दी गई आर्थिक स्वतंत्रताओं का तुलनात्मक अध्ययन करता है।
जैसे कि किस देश के नागरिक के पास इकोनॉमिक फ्रीडम है, वो व्यापार करने के लिए स्वतंत्र है या नहीं है, कितना स्वतंत्र है, है तो, और वो अपने डिसीजन लेने के लिए स्वतंत्र है वगैरह वगैरह। इन चीज़ों को देख करके, इन चीज़ों के आधार पे, इन चीज़ों के बेसिस पे इस इंडेक्स में रैंकिंग दी जाती है। तो वन लाइन में याद रखेंगे, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत 131वें स्थान पर है। कितने देशों में से? 176 देशों में से रैंकिंग दी गई है। ये इसका ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का एडिशन है और इसमें टॉप पे कौन सा कंट्री है? टॉप पे सिंगापुर है, दूसरे पे स्विट्जरलैंड है और तीसरे पे है आयरलैंड और सबसे लास्ट 176 नंबर पे है नॉर्थ कोरिया।